आप सभी को मैं बताऊंगा future continuous tense के बारे में। future continuous tense की पहचान हम कैसे करते हैं, future continuous tense में कौन से हेल्पिंग वर्ब का यूज़ किया जाता है, मेन वर्ब का कौन सा फॉर्म जो है यूज़ किया जाता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और अपना सपोर्ट दिखाइए। प्लीज़ वीडियो को देखिए लास्ट तक। तो पहचान, future continuous tense की पहचान हम कुछ इस तरह से करते हैं। हिंदी वाक्य के अंत में रहा होगा, होऊंगा, रही होगी, हो होगी, होंगी, रहे होंगे, होंगे हो तो वह जो है future continuous tense कहलाता है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल बता देता हूँ, मैं पत्र प्राप्त नहीं कर रहा होऊंगा, होऊंगा हो तभी वो जो है future continuous tense है। हम कर्तव्य नहीं निभा रहे होंगे, वो भी है। क्या मोहन सज़ा दे रहा होगा, वो भी है। विजय अफवाह फैला रहा होगा, रहा होगा, फिर भी ये जो है future continuous tense है। अब बात कर लेते हैं हेल्पिंग वर्ब का। तो future continuous tense में शैल बी, will be का जो है यूज़ होता है। शैल बी किसके साथ यूज़ होता है? शैल बी जो है आई और वी के साथ यूज़ होता है। Will be जो है you, they, he, she, it, एक वचन नाम और बहुवचन और सभी के साथ जो है यूज़ होता है। जो निर्जीव वस्तु रहते हैं उसके लिए भी जो है will be का यूज़ होता है। तो आपको यही देखना है कि शैल बी किसके साथ यूज़ होता है, will be किसके साथ यूज़ होता है। अब चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative plus negative sentence आपको बनाना है। तो आपको अभी इस रूल को जो है फॉलो करना है। Subject plus shall slash will plus be plus main verb का ING form plus object. तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं, विजय अफवाह फैला रहा होगा। तो सब्जेक्ट क्या है? विजय। तो विजय। अब शैल का यूज़ होगा कि विल का यूज़ होगा? तो शैल का यूज़ सिर्फ आई और वी के साथ होता है और विल का, will be का use you, they, he, she, it, एक वचन बहुवचन सभी के साथ। तो यहाँ पर will be फैला रहा मतलब कि स्प्रेड, तो I N G form है तो स्प्रेडिंग। अफवाह मतलब कि रूमर्स होता है, तो क्या हो जाएगा? दी रूमर्स। तो आपका आंसर हो जाएगा Vijay will be spreading the rumours, ये आपका आंसर है। और क्वेश्चन एक देखते हैं, वे अद्भुत नज़ारे देख रहे होंगे। तो सब्जेक्ट क्या है आपका? वे। वे का मतलब होता है दे, तो दे के साथ भी will be का यूज होता है। तो they will be देखना मतलब वॉच, तो I N G form है तो वॉचिंग, क्या देख रहे हैं? अद्भुत, तो अमेजिंग, अमेजिंग दी सीन्स, नज़ारे जो है देख रहे हैं। तो ये आपका अफर्मेटिव सेंटेंस हो गया।
अब देखते हैं निगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य। इसमें क्या है rule, subject plus shall slash will plus not plus be plus main verb का एनजी फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर जो है शैल विल के बाद जो बी का यूज़ होता था अफर्मेटिव सेंटेंस में, वो शैल विल के बाद जो है नॉट यूज़ होगा, उसके बाद बी का। तो एग्जाम्पल देखते हैं, हम कर्तव्य नहीं निभा रहे होंगे। तो सब्जेक्ट क्या है आपका, हम, तो हो जाएगा वी यानी हम। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करना है, तो शैल किसके साथ यूज़ होता है, शैल जो है आई और वी के साथ होता है, तो इसमें शैल। उसके बाद आपको नॉट का यूज़ करना है तो नॉट, उसके बाद बी तो बी, उसके बाद मेन वर्ब का आईएनजी फॉर्म। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो है निभा रहे होंगे, तो क्या हो जाएगा डू, तो डू का आईएनजी फॉर्म हो जाएगा डूइंग, कर्तव्य मतलब कि ड्यूटी, तो क्या हो जाएगा the duty, we shall not be doing the duty, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, मैं पत्र प्राप्त नहीं कर रहा हूँगा। तो सब्जेक्ट है क्या आपका, मैं, तो मैं क्या हो जाएगा आई, आई के साथ जो है शैल का यूज़ होता है, शैल जो है आई और वी के साथ, तो शैल, उसके बाद नॉट का यूज़ करना है, नॉट, फिर बी का रिसीविंग, तो यहाँ पर जो है प्राप्त करना, जो प्राप्त करते हैं उसको बोलते हैं रिसीव, तो आईएनजी फॉर्म है तो रिसीविंग। अब क्या प्राप्त कर रहा है पत्र, तो क्या हो जाएगा द लेटर, तो I shall not be receiving the letter, ये आपका आंसर हो गया। फिर देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस, प्रश्नवाचक वाक्य। इसमें डब्ल्यू एच का यूज़ जो है कब, क्यों, कहाँ, कैसे के साथ यूज़ किया जाता है। यदि प्रश्न का प्रारंभ क्या से हो तो हेल्पिंग वर्ब का ही फर्स्ट यूज़ किया जाता है। तो आप इसको देख लीजिए, ये आपका पूरा स्ट्रक्चर है, इसी स्ट्रक्चर को आपको जो है फॉलो करना है। तो एग्जाम्पल है, क्या मोहन सज़ा दे रहा होगा, लास्ट में क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पर क्या, क्या का यूज़ है, तो आपको हेल्पिंग वर्ब का यूज़ जो है पहले करना है। तो मोहन जो है सब्जेक्ट है, तो मोहन विल बी के साथ जो है किसका यूज़ होता है, you, they, he, she, it, एक वचन, बहुवचन सभी के साथ। तो इसमें विल का यूज़ होगा, विल सब्जेक्ट है क्या है आपका मोहन, तो मोहन, उसके बाद बी का यूज़ करना है बी, फिर मेन वर्ब का आईएनजी फॉर्म, तो सजा देना मतलब कि पनिश, उसके बाद आईएनजी फॉर्म है तो पनिशिंग, और लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क आपका आंसर बन गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल, वे कहाँ नया व्यवसाय प्रारंभ कर रहे होंगे। तो यहाँ पर जो है कहाँ है, डब्ल्यू एच का यूज़ है वेयर, तो यहाँ पर आपको डब्ल्यू एच का यूज़ पहले करना है वेयर, दे का मतलब होता है वे, तो यहाँ पर जो है विल बी का यूज़ जो है you, they, he, she, it एक वचन बहुवचन नाम के साथ यूज़ होता है, तो यहाँ भी विल, उसके बाद आपको सब्जेक्ट का यूज़ करना है दे, फिर बी, फिर मेन वर्ब का एनजी फॉर्म, प्रारंभ मतलब कि एक स्ट्रैटेजी रहता है, तो स्ट्रैटेजी का यहाँ पर हो जाएगा स्टार्टिंग दे, उसके बाद नया व्यवसाय तो न्यू बिजनेस, लास्ट में आपका क्वेश्चन मार्क आपका आंसर जो है बन गया।
अब देखते हैं इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव, इसको अब आपको फॉलो करना है। इसमें भी वही है, आपको डब्ल्यू एच का यूज जो है कब क्यों कहाँ कैसे के साथ करना है, क्या से यूज़ हो तो हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करना है। तो इसका स्ट्रक्चर है W H shall slash will plus subject plus not plus be plus main verb का N G form plus object plus question mark. Example देखते हैं, क्या तुम दुश्मनों को माफ़ नहीं कर रहे होंगे। तो यहाँ पर क्या का यूज़ हो रहा है, तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब का यूज़ जो है पहले करना है। तो तुम यू, तो यू किसके साथ जो है यूज़ होता है, विल के साथ, तो विल सब्जेक्ट है क्या है, उसके बाद आपको इसको देखना है यू, फिर आपको नॉट का यूज़ करना है नॉट, फिर बी का यूज़ करना है बी, फिर मेन वर्ब का I N G form. तो क्या तुम दुश्मनों को माफ़ नहीं कर रहे होंगे, तो जो फॉर फॉर गिव रहता है माफ़ कर देना, तो उसका I N G form होता है फॉर गिविंग। तो क्या होगा दुश्मन, तो उसको बोलते हैं इनेमिस, तो क्या हो जाएगा द एनेमिस, लास्ट में क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क, तो आंसर क्या हो जाएगा we will you not be forgiving the enemies, ये आपका आंसर हो गया। एक और आपको एग्जांपल जो है मैं आपको बता देता हूँ। आकाश का पैसे नहीं चुका रहा होगा, तो कब है डब्ल्यू एच का यूज़ है, तो आपको वेन, उसके बाद जो है आकाश, तो विल जो है you they he she it एक वचन बहुवचन नाम के साथ यूज़ होता है, तो यहाँ भी विल का यूज़ होगा। विल सब्जेक्ट है कि आपका आकाश से नॉट का यूज़ करते हैं, फिर बी का, फिर I N G form का चुका रहा होगा, पे मतलब कि चुकाना होता है, तो पे का I N G form हो जाएगा पेविंग, पेइंग, और पैसे का दी मनी, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क आपको लगाना अनिवार्य है इंट्रोगेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सेंटेंस में। तो आपको जो है बस इसी स्ट्रक्चर को जो है आपको फॉलो करना पड़ेगा। जब आप इसी स्ट्रक्चर को और helping verb shall be will be का यूज़ किसके साथ होता है और पहचान आप जो है कैसे करेंगे future continuous tense का, फिर जो है आप टेंस को आसानी से बना पाएंगे। इस टेंस को क्या जितने भी टेंस है सभी टेंस को आप अच्छे से बना पाएंगे, आपको इसी स्ट्रक्चर को बस फॉलो करना पड़ता है। तो I hope कि जितनी भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आपको पसंद आए। अगर जानकारी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। और आपका कोई भी डाउट्स आप उनसे कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, सभी का कमेंट का मैं रिप्लाई करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you.